आज हम बनाएंगे एकदम नए और डिफरेंट तरीके से गुलगुले। इसे आप स्वीट डिश की तरह बना करके खाइए, बहुत टेस्टी लगता है। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे Channel में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने गैस ऑन करके सवा लीटर दूध को उबलने के लिए रखा है। दूध को हमें उबाल करके एक लीटर करना है। जब तक दूध उबल रहा है तब तक हम बैटर बना लेते हैं। इसके लिए हम 1 कप गेहूं का आटा लेंगे और इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर गाढ़ा बैटर तैयार कर लेंगे। हम पानी एक बार में ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं तो बैटर पतले हो जाएंगे और गुलगुले अच्छे नहीं बनेंगे। तो हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर गाढ़ा बैटर तैयार कर लेंगे। हम बैटर को अच्छे से फेंटेंगे, जैसे हम कढ़ी पकौड़े की बैटर को फेंटते हैं। बैटर को फेंटते हुए पाँच मिनट हो गए हैं और अब हम इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच से भी कम खाने का सोडा ऐड करेंगे। खाने का सोडा ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं। और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे और कवर करके दस मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। और अब चलते हैं गैस की तरफ। इधर दूध भी हमारा अच्छे से उबल गया है और ये कम होकर के एक लीटर हो गया है। अब हम इसमें तीन चौथाई कप चीनी यानी कि ढाई सौ ग्राम चीनी डालेंगे और एक चौथाई चम्मच इलायची पाउडर डाल करके मिलाएंगे। इसे भी हम दो मिनट के लिए और पका लेंगे, जिससे कि इलायची पाउडर का फ्लेवर दूध में अच्छे से आ जाए। दो मिनट हो गए हैं, हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे साइड में रख देंगे। और अब चलते हैं बैटर की तरफ। मैं आपको यहाँ बता दूं कि गेहूं का आटा थोड़ा सा लिसलिसापन रहता है, तो गुलगुले बनाने से पहले आप हाथ को पानी में इस तरीके से डिप करके बनाइए तो बैटर आपके हाथ से नहीं चिपकेंगे। इधर मैंने पहले से कढ़ाई में तेल को गरम कर लिया है। इसमें हम थोड़ा सा बैटर डाल करके चेक करेंगे। तेल हमारा अच्छे से गरम हो गया है। इसमें हम एक एक करके गुलगुले बनाते जाएंगे। देखिए, तेल में जाते ही गुलगुले साइज में डबल हो गए हैं। इसे हम मीडियम फ्लेम पर अलट पलट कर गोल्डन ब्राउन होने तक fry कर लेंगे। यहाँ हम गैस का फ्लेम हाई नहीं करेंगे। अगर हम गैस का फ्लेम हाई करेंगे तो गुलगुले ऊपर से सिक जाएंगे और अंदर से कच्चे रहेंगे। और अगर हम गैस का फ्लेम लो रखेंगे तो गुलगुले तेल ज़्यादा सोख लेंगे। इसे fry करते हुए चार से पाँच मिनट हो गए हैं और गुलगुले में सुनहरे कलर आ गए हैं। अब हम यहाँ गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसे प्लेट में निकाल लेंगे।
इसी तरीके से हम बाकी के बचे हुए सभी बैटर का गुलगुले बना करके तैयार कर लेंगे। हमने सभी गुलगुले बना करके तैयार कर लिए हैं और इसे हम दूध में डाल देंगे और इसे अच्छे से डिप करेंगे। और इसके ऊपर हम कोई भारी बर्तन रख देंगे जिससे कि गुलगुले दूध में अच्छे से डूब जाए और दूध अच्छे से सोख ले। यहाँ मैंने गुलगुले को अच्छे से डीप कर लिया है और इसे हम 15 से 20 मिनट के लिए ऐसे ही रख देंगे जिससे कि गुलगुले हमारे दूध अच्छे से सोख ले। फिर इसे हम फ्रिज में रख करके ठंडा कर लेंगे और इसे सर्व करेंगे। एक ज़रूरी बात, अगर आप इसे ज़्यादा मात्रा में बना रहे हैं तो आप इसे गरम-गरम ही इसे गरम दूध में डालते जाइए, नहीं तो ठंडा होने के बाद ये दूध नहीं सोख पाएंगे। और हाँ, आप चाहें तो इसमें फोर्क से होल करके भी दूध में इसे डाल सकते हैं, इससे भी दूध अच्छे से सोख लेते हैं। ये देखिए हमारे गुलगुले अच्छे से दूध सोख लिए हैं और एकदम नरम हो गए हैं। इसे हम दो घंटे फ्रिज में रखने के बाद इसे ठंडा ठंडा सर्व करेंगे। दो घंटे हो गए हैं और इसे हम सर्व कर लेते हैं। और इसे हम भुने हुए और कटे हुए कुछ ड्राई फ्रूट से इसे गार्निश कर लेंगे। और यहाँ पर हम थोड़ा सा केसर वाला दूध भी इसके ऊपर ऐड कर लेंगे, इससे कलर अच्छा आता है। ड्राई फ्रूट से गार्निश करना और केसर वाला दूध ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं। अगर आपको ये नई तरीके की गुलगुले की रेसिपी पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिएगा। Thank you, thanks for watching.